गर्मियां शुरू होते ही ठंडी ठंडी चीजें सभी को पसंद होती हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं बहुत ही healthy, tasty, super delicious, immunity booster, memory booster, market style badam milkshake. वो जो बाजार में पीते हैं ना आप, गाढ़ा गाढ़ा क्रीमी badam milkshake के एक सिप लेते हैं फिर रुक नहीं पाते, उससे भी कहीं ज्यादा बढ़िया, हाइजीनिक, बिना किसी कलर प्रिजर्वेटिव, शुद्ध, आसानी से आप घर में बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूं पारुल, CookwithParul में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Super healthy tasty market style badam milkshake बनाने के लिए सबसे पहले आप गैस पर कोई भारी कढ़ाई या पैन रखिए और उसमें हम डालेंगे एक लीटर दूध। सिंपल जो आपके घर में रोज में सुबह में दूध आता है बस वो ले लीजिए, इसके लिए कोई आपको ऐसा नहीं है कि गाढ़ा दूध ही लेना है। और लो मीडियम फ्लेम पर दूध में एक बढ़िया उबाल आने देंगे। ये जो हम badam milkshake बना रहे हैं ये बिल्कुल आज हम वैसे ही बनाएंगे जो आप बाजार में पीते हैं ना, सबका दिल आ जाता है, बिल्कुल वही वाला, बल्कि और भी हाइजीनिक और शुद्ध। तो मैं आपको सारी चीजें बताती जाऊंगी। यहाँ पर हमें दूध को थोड़ा गाढ़ा करना है, मतलब ऐसे समझ लीजिए जैसे एक लीटर दूध लिया है, इसको थोड़ा सा उबाल उबाल कर हम इतना गाढ़ा करेंगे, ऐसे मान लीजिए बीस परसेंट कम हो जाए थोड़ा सा, यानी कि इसमें थिकनेस बढ़ जाए। दूध अभी हमने गैस पर रखा है तो अभी गर्म नहीं हुआ है, बस इसी स्टेज पर आप पहले लगभग ऐसे मान के चलिए एक चौथाई कप के करीब दूध निकाल लीजिए। मान के चलिए चार से पांच बड़े चम्मच दूध मैंने निकाल लिया है, तो इसको हम अलग रख देंगे, इसका यूज हम बाद में करेंगे। चलिए, तो दूध जब तक उबल रहा है फटाफट देख लेते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब जो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है हमारे badam milkshake की वो है भीगे हुए बादाम। यहाँ पर मैंने लिए हैं लगभग पंद्रह सोलह भीगे हुए बादाम। बादाम लिए, उनको रात को पानी में मैंने भिगो दिया, ओवरनाइट सोक किया और सुबह में छिलका हटा करके इस तरह छील करके तैयार कर लिया। तो लगभग ये मैंने पंद्रह सोलह लिए, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से बारह से पंद्रह तक बादाम ले सकते हैं। बादाम सेहत का खजाना है। इस वक्त की जो प्रेजेंट सिचुएशन में ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा, साथ ही साथ वायरल इन्फेक्शन से लड़ने की शरीर को शक्ति देता है। तो पूरे परिवार के लिए ये badam shake बहुत ही हेल्दी है। अब आप क्या करें कि जो हमने बादाम लिए हैं ना, तो ऐसे अगर पीसेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा इसको पीसने में, पानी ऐड करना पड़ेगा। आप थोड़ा सा जो दूध उबल रहा है ना, इसमें से दो बड़े चम्मच दूध आप गर्म बादाम में डालिए। और अब हम बादाम को आसानी से पीस सकते हैं। तो आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में सारे बादाम दूध के साथ हम डाल देंगे और इसका एक दरदरा सा पेस्ट तैयार करेंगे। बहुत ज्यादा पेस्टी सा भी नहीं करना है, हल्का सा दरदरा। और ये लीजिए, मैंने बढ़िया से बादाम को पीस लिया और आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया इसका दरदरा सा पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। बहुत ज्यादा मोटा भी नहीं है और ना ही बहुत ज्यादा बारीक है। ये देखिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, इसलिए आप बिल्कुल इसी तरीके का पीसे। तो इसको तो अभी अलग रख देते हैं। और ये देखिए दूध में बढ़िया से उबाल आ गया है। अब आप फ्लेम को कर दीजिए लो मीडियम, और लो मीडियम फ्लेम पर इस तरह से बीच बीच में चलाते रहिए। और जो साइड में ये मलाई जम रही है ना, इसको स्क्रेप करके इसी में आप ऐड कर दीजिए। एक तो इससे दूध जल्दी गाढ़ा भी होगा, साथ ही साथ टेस्ट बढ़ जाएगा दूध का, बहुत ही बढ़िया। जितना बढ़िया से आप दूध को पका लेंगे उतना ही स्वाद आपके badam milkshake में निकल कर आएगा। यही वो मार्केट वाले लोग करते हैं। तो जैसे कि भी आप देख रहे हैं, बस थोड़ा सा और हमें पकाना है। तो इस स्टेज पर फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से केसर के स्ट्रैंड्स। केसर बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होती है और केसर से इस badam milkshake का टेस्ट सौ गुना और बढ़ जाता है और बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाता है। तो अभी डाल देंगे तो थोड़ा सा उबल के केसर का जो कलर फ्लेवर सब इसमें बढ़िया से समा जाएगा। केसर यदि आपके पास ना हो तो इसके बगैर भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर। अच्छे से करिए मिक्स और साइड साइड को इस तरह से जरूर स्क्रेप करके इसमें ऐड करते जाइए। जो दूध हमने रूम टेम्परेचर पर निकाल के रखा हुआ था ना, तो बस अब आप लीजिए badam milkshake का सीक्रेट इंग्रेडिएंट custard powder, जो badam milkshake को गाढ़ापन देगा, दूध को गाढ़ापन देगा, स्वाद बढ़ाएगा, बहुत ही बढ़िया। यही करते हैं मार्केट में भी। तो ये मैं ले रही हूँ डेढ़ छोटी चम्मच, ये छोटी वाली चम्मच ली है मैंने, तो ये हो गई एक, और आधा चम्मच और डालेंगे। बहुत ज्यादा बिल्कुल नहीं लेंगे क्योंकि कस्टर्ड नहीं बनाना है ना, सिर्फ गाढ़ापन और फ्लेवर देना है। अब इस दूध में हम बढ़िया से कस्टर्ड को मिक्स कर देंगे। बिल्कुल ध्यान रखिए, गर्म दूध में आपको कस्टर्ड को नहीं ऐड करना है, इसलिए मैंने दूध को पहले ही निकाल लिया था, वरना लम्स बन जाएंगे। और जो custard powder सिंपल ये डिब्बे आते हैं ना, मैंने वेनिला फ्लेवर का सिंपल वाला custard powder लिया है। और जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि दूध काफी अच्छा गाढ़ा हो गया है और रिड्यूस भी हो गया है पहले से, और केसर और इलायची का बढ़िया फ्लेवर इसमें आ गया है। लो फ्लेम पर जो भी हमने कस्टर्ड तैयार किया ना मिल्क के साथ, उसको इस तरह से पहले मिक्स कर लीजिए, जिससे कि वो नीचे बैठा ना रहे। धीरे धीरे करके आप ऐड कीजिए और एक हाथ से चलाते जाइए। चाहे तो आप गैस ऑफ कर लें और पहले मिला लें और फिर गैस ऑन कर लें। थोड़ा सा डालिए, मिक्स करते जाइए और आप जैसे जैसे इसको ऐड करते जाएंगे खुद ही आप फील करेंगे कि मिल्क वॉल्यूमाइज्ड हो रहा है, यानी कि ये गाढ़ापन आ रहा है इसमें। कस्टर्ड जैसा बिल्कुल गाढ़ा हमें नहीं करना है क्योंकि ये हम शेक बना रहे हैं। बस इतना भर कि एकदम क्रीमी क्रीमी बढ़िया मिल्क शेक तैयार हो जाए। और थोड़ी देर कस्टर्ड को भी अच्छी तरीके से पकने देंगे, जिससे उसका फ्लेवर आ जाए और बढ़िया से दूध गाढ़ा हो जाए। बहुत ही सिंपल सरल फटाफट वाली रेसिपी है, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता। कभी कोई गेस्ट आने वाले हों या जैसे अभी रमज़ान है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसी स्टेज पर अब मैं इसमें डाल रही हूँ चार बड़ा चम्मच चीनी। आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी को भी बढ़िया से मेल्ट होने देंगे और दूध के साथ पकने देंगे।
तो जब चीनी खुल जाए इस स्टेज पर अब इसमें ऐड करेंगे हमारा सबसे जरूरी badam shake का इंग्रेडिएंट, बादाम का पेस्ट, जो भी हमने मिक्सी में पीस के रखा ना, सारा आप इसमें डाल दीजिए। जब आप ये बादाम का पेस्ट डालेंगे तो एक तो दूध गाढ़ा भी होने लगेगा, साथ ही साथ जो बादाम का फ्लेवर है, उसके जो भी न्यूट्रिएंट है, सब पूरे दूध में बढ़िया से रम जाएंगे, यानी कि बढ़िया से घुल जाएंगे, एकदम समा जाएंगे। अच्छे से थोड़ी देर और कुक करेंगे जिससे कि बादाम का जो भी फ्लेवर है वो दूध में बढ़िया से मर्ज हो जाए। तो लगभग दो से तीन मिनट और पका लेंगे बढ़िया से। ये देख रहे हैं आप कैसे गाढ़ा होता चला जा रहा है, और जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद तो ये और भी ज्यादा गाढ़ा हो जाएगा। उसी हिसाब से हम इसमें custard powder डालेंगे और उतना ही हम इसे गाढ़ा करेंगे। बहुत ज्यादा गाढ़ा कर देंगे, ठंडा हो जाने के बाद फिर बहुत गाढ़ा हो जाएगा। तो आप ये कंसिस्टेंसी को जरूर ध्यान रखें। मैं थोड़ा सा और इसको पका रही हूँ। बहुत ही बढ़िया, आप देख सकते हैं क्या क्रीमी क्रीमी मस्त लग रहा है एकदम। सारे मिल्क शेक एक तरफ और badam milkshake एक तरफ। तो जैसे कि भी आप देख सकते हैं कि बढ़िया इसमें गाढ़ापन आ रहा है। तो बस इस स्टेज पर फाइनली मैं इसमें डाल रही हूँ हमारे badam milkshake को और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं बारीक कटे हुए फ्लेक्स काजू के, बादाम के और पिस्ता के। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप जैसे पसंद करें उस हिसाब से आप ये मिल्कशेक बना सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपने मन के कोई भी डाल सकते हैं और बिना डाले भी बना सकते हैं। तो थोड़ा सा डाल देते हैं बादाम, थोड़ा सा काजू, जिससे कि ये चीजें भी थोड़ी नरम हो जाएंगी इसके साथ पक करके। थोड़ा पिस्ता, अच्छे से कर दीजिए मिक्स। थोड़ा सा और इसको एक मिनट और पका लेंगे जिससे कि जो हमने ड्राई फ्रूट्स डाले हैं उनका फ्लेवर भी आ जाए और वो थोड़े से नरम हो जाएं। अब जैसे मैंने यहाँ पर ये ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, आप चाहें तो यहाँ पर टूटी फ्रूटी होती है ना, आप किसी भी कलर की टूटी फ्रूटी भी इसमें डाल सकते हैं, बढ़िया लगती है बहुत। और ये देखिए मैंने थोड़ा सा और इसको पका लिया है और आप देख सकते हैं क्या क्रीमी क्रीमी एकदम गाढ़ा मजेदार हमारा badam milkshake तैयार हुआ है। ये देखिए मैं स्पैटुला इस तरह से इसमें डिप कर रही हूँ तो इस पे एक हल्की कोटिंग आ रही है। अब जब ठंडा होगा तो ये और गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए हमें इससे ज्यादा इसको बहुत गाढ़ा नहीं करना है। ये देखिए मेरे घुमाने से आप देख सकते हैं इसका क्रीमी इफेक्ट, ये देखिए है ना बढ़िया कोटिंग, बिल्कुल ऐसा ना ही कस्टर्ड एकदम बना है और ना ही बहुत ज्यादा पतला है, बिल्कुल परफेक्ट, बहुत ही हेल्दी और बहुत स्वादिष्ट बना है। तो बस इस स्टेज पर गैस को हम कर देंगे बिल्कुल ऑफ और इसे निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए एक बोल में। तो ये लीजिए मैंने पूरा बोल में ट्रांसफर कर लिया है और इस तरह ट्रांसफर कर कर आप इसको किचन प्लेटफॉर्म पर कुछ देर इसी तरह रहने दें। जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा उसके बाद हम लगभग दो से तीन घंटे के लिए इसे चिल्ड होने के लिए फ्रिज में रख देंगे, जिससे ये बढ़िया से ठंडा हो जाएगा। ठंडा होके जब आप इसे सर्व करेंगे स्वाद इसका सौ गुना बढ़ जाएगा। चाहे तो आप इसको फ्रिज में ओवरनाइट भी रख सकते हैं, फिर आप इसको चिल्ड सर्व करें, मजा आ जाएगा, बिल्कुल मार्केट जैसा आपका badam shake तैयार होगा।
और ये लीजिए, हमारा badam shake है बिल्कुल तैयार। मैंने इसको फ्रिज में दो से तीन घंटे के लिए रख दिया था। अब ये बिल्कुल ठंडा ठंडा एकदम टेस्टी हेल्दी हमारा शेक तैयार हो गया है। आपके पास समय हो तो आप ज्यादा देर के लिए रख दीजिए, मजे से सर्व कीजिए, चिल्ड, मजा आ जाएगा पी करके। आप देख सकते हैं ना ही बहुत ज्यादा गाढ़ा ना ही बहुत ज्यादा पतला, परफेक्ट जैसे बाजार वालों का होता है। ये है खास बात। और ना ही ऐसा है कि बाद में गाढ़ा हो गया और आपको बाद में चीजें ऐड करनी पड़ रही हैं, दूध वगैरह जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जो रेशो मैंने बताया है हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बनेगा एक ही बार में, परफेक्ट। तो चलिए करते हैं सर्व। तो यहाँ मैंने ले लिए हैं बिल्कुल बाजार की तरह badam shake जिसमें सर्व किया जाता है ना, वैसे वाले कप्स। आपके पास जो भी कांच के गिलास वगैरह हो किसी में भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। मैं इसको बिल्कुल बाजार वाली लुकिंग दे रही हूँ। कलर कंसिस्टेंसी है ना बिल्कुल मार्केट वाली जैसी। लीजिए, तो मैंने इसको सर्व कर दिया है और इसको थोड़ा सा ऊपर से गार्निश कर देते हैं बारीक कटे हुए बादाम। आप अपने तरीके से टूटी फ्रूटी डाल करके या कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल करके इसको एंजॉय कर सकते हैं। थोड़े से डाल देते हैं बारीक कटे हुए काजू और थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ पिस्ता। और ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है बाजार से बहुत ही अच्छा हेल्दी टेस्टी शुद्ध हमारा badam shake आसानी से घर में। ये सिर्फ देखने में ही नहीं, पीने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। तो जरूर बनाइए इस गर्मी और एंजॉय कीजिए badam shake को। और मुझे जरूर बताइए अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स में आज की ये स्पेशल स्ट्रीट स्टाइल badam shake की रेसिपी आपको कैसी लगी। साथ के साथ आप कौन से और शेक की रेसिपी मुझसे सीखना चाहते हैं, मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, मेरी मेहनत पसंद आई हो, तो please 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 video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं रेड बटन दबा करके, तो पास ही बनी बेल बटन भी साथ ही प्रेस कर दें और मेरे साथ देखिए रोज नए से नए वीडियोस पूरे सात दिन। और इसी तरह अपना प्यार मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पर भी जरूर दें। सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट CookwithParul dot com पर देख सकते हैं। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।